Welcome to all fifth standard student. जैसे कि आज आज सभी लोग जानते हैं कि हमारा जो सिलेबस था वो ऑलरेडी कंप्लीट हो चुका है। जितने भी फोर्टीन चैप्टर्स थे हिंदी के टेक्स्ट बुक में वो हमने कंप्लीट कर लिए हैं। तो आज मैं आपको हिंदी व्याकरण के बारे में, vilom sabdh के बारे में आज समझाने का प्रयास करूंगी और आप सभी इसे ये उम्मीद करती हूँ कि सभी उसे समझने का प्रयास करेंगे। जैसे कि यहाँ पे कुछ vilom sabdh दिए गए हैं, मैं उनको रीड करूँगी और मैं आपको समझाने का प्रयास करूँगी। पहला शब्द है इज्जत, उसका vilom sabdh बेइज्जती। दूसरा डॉक्टर, उसका पेशेंट। रात का अपोजिट दिन होता है। मुनाफा का vilom sabdh नुकसान होता है। कठोर का vilom sabdh कोमल होता है। मातम का vilom sabdh खुशी होता है। मशहूर का vilom sabdh बदनाम होता है। बदकिस्मती का vilom sabdh खुशकिस्मती होता है। नेक नियति का vilom sabdh बदनियति होता है। पुराना का vilom sabdh नया होता है। उदारता का vilom sabdh संकुचितता होता है। स्वार्थ का vilom sabdh परमार्थ होता है। मित्र का vilom sabdh शब्द जो है शत्रु होता है। समस्या का समाधान होता है। अच्छाई का बुराई, पसंद का नापसंद, संभव का असंभव, बुद्धिमान का मूर्ख, मंजूर का vilom sabdh नामंजूर, असली का vilom sabdh नकली, बेकदरी का vilom sabdh कद्रदानी, संतोष का vilom sabdh असंतोष, झूठा का vilom sabdh सच्चा, आग्रह का vilom sabdh अनाग्रह, चैन का vilom sabdh बेचैनी, सफल का vilom sabdh निष्फल, सक्रिय का vilom sabdh निष्क्रिय, निवृत्त का vilom sabdh प्रवृत्त, तारीफ का vilom sabdh बुराई, आजाद का vilom sabdh गुलाम, अपमान का vilom sabdh सम्मान, दुश्मन का vilom sabdh दोस्त होता है, अदब का बेअदबी होता है, प्राचीन का अर्वाचीन होता है, निर्भय का vilom sabdh भयभीत होता है, विपत्ति का vilom sabdh संपत्ति होता है, यश का vilom sabdh अपयश होता है, वरदान का vilom sabdh अभिशाप होता है, जीवित का vilom sabdh मृत होता है, मुलायम का vilom sabdh सख्त होता है, मधुर का vilom sabdh कटु होता है, देश का vilom sabdh विदेश होता है, निर्मल का vilom sabdh मलिन होता है, अमीर का vilom sabdh गरीब होता है, सुखी का vilom sabdh दुखी होता है और लास्ट में 46 नंबर में जन्म का vilom sabdh मृत्यु होता। vilom sabdh के बाद अब हम एक एक शब्द के कुछ पर्यायवाची शब्द यहाँ पर दिए गए हैं, उनका अध्ययन करेंगे। पहला शब्द है अंधेरा। अंधेरा को अंधकार भी कहते हैं, तिमिर भी कहते हैं और तमस भी कहते हैं। अंग को देह भी कहते हैं, काया भी कहते हैं, शरीर भी कहते हैं और तन भी कहते हैं। अश्व, अश्व को घोड़ा, तुरंग, घोटक और वाजी भी कहा जाता है। इसके बाद है अतिथि। अतिथि को मेहमान भी कहते हैं, आगंतुक भी कहते हैं और पाहुना भी कहते हैं।
आँख के अन्य नाम में नयन, नेत्र, चक्षु, लोचन भी आता है। आभूषण को गहना, जेवर, भूषण भी कहा जाता है। कपड़ा, कपड़े को वस्त्र, चीर, अंबर और पट भी कहा जाता है। पुत्री, पुत्री को सुता, बेटी और तनुजा भी कहा जाता है। इच्छा, इच्छा अर्थात कामना, अभिलाषा और चाह होता है। इंद्र को देवेश, देवेंद्र और देवराज भी कहा जाता है। अध्यापक को शिक्षक, आचार्य और मास्टर कहा जाता है। अमृत को सोम, सुधा, पीयूष और अमी कहा जाता है। आनंद को हर्ष, उल्लास और प्रमोद कहा जाता है। कोयल को कोकिल, वनप्रिया और पिक कहा जाता है। किरण को कर, रश्मि, अंशु और मयूख कहा जाता है। गंगा को हम भागीरथी, सूरसरी और जानवी भी कहते हैं। घड़ा अर्थात कलश, गागर, कुंभ और घट होता है। चांदनी को हम रोशनी, चंद्रिका और ज्योत्सना भी कहते हैं। जीभ को हम रसना, जीवा और रस के नाम से जानते हैं। समुद्र को हम जलधि, नीरधि और सागर भी कहते हैं। इसके आगे झंडे को हम पताका, ध्वजा और केतन भी कहते हैं। मित्र को हम दोस्त, सखा, मीत और सहचर भी कहते हैं। मोर को हम मयूर, केकी, सारंग और सिखी भी कहते हैं। राजा को हम नरेश, भूप, नृप और नृपति भी कहते हैं। लक्ष्मी को हम इंदिरा, कमला, रमा और श्री भी कहते हैं। सर्प को हम सांप भी कहते हैं, नाग भी कहते हैं, विषधर भी कहते हैं और भुजंग भी कहते हैं। सिंह को हम शेर, वनराज और केसरी कहते हैं। हाथी को हम गज, हस्ती, मतंग और करी कहते हैं। शिव को हम शंकर, नीलकंठ और हर भी कहते हैं। सोना, सोने को हम स्वर्ण, कंचन और कनक भी कहते हैं। तीर, तीर को हम बाण, शर और ईशु भी कहते हैं। दास को हम नौकर, सेवक और अनुचर कहते हैं। देवता के पर्यायवाची शब्दों में देव, अमर और सुर है। दूध के पर्यायवाची शब्द में दुग्ध, पय और क्षीर भी है। पक्षी को हम नभचर भी कहते हैं, खग भी कहते हैं, विहग भी कहते हैं और विहगम भी कहते हैं। प्रकाश को हम चमक, ज्योति, प्रभा भी कहते हैं। बिजली को हम चपला, चंचला, दामिनी और तड़ित कहते हैं। माता को हम जननी, माँ, अम्बा भी कहते हैं और मछली को हम मीन, मत्स्य और जस भी कहते हैं। नौका को हम नाव, बेड़ा और तरणी कहते हैं। जहाज को हम पोत, बेड़ा और जलयान भी कहते हैं। वैसे ये पर्वत को हम पहाड़, गिरी और शैल के नाम से भी जानते।
vilom sabdh के बाद अब हम कुछ मुहावरों का अध्ययन करेंगे और उनके अर्थ को जानेंगे और उनके वाक्य कैसे बनाए जाते हैं उनके बारे में हम जानकारी को प्राप्त करेंगे। तो पहला मुहावरा है मौत के मुंह में जाना। इसका अर्थ होता है कि बड़ी मुसीबत में फंसना। और वाक्य दिया गया है यहाँ पर कि ठेकेदार को पता नहीं था कि यह ठेका लेकर वह मौत के मुंह में जा रहा है। दूसरा है पार न पाना। इसका अर्थ होता है कि मुकाबला न कर सकना। इसका वाक्य बनता है अकेला आदमी उन गुंडों से पार नहीं पा सकता। थर्ड नंबर है कृतार्थ करना, कृतार्थ करना अर्थात सफल करना। इसका वाक्य है आतिथ्य स्वीकार करके आपने मेरा जीवन कृतार्थ कर दिया। नंबर फोर, त्राही त्राही मचना अर्थात हाहाकार मचना, भय छा जाना। इसका वाक्य है आतंकवादियों के कारण पूरे इलाके में त्राही त्राही मची हुई है। फिफ्थ नंबर है रोम रोम पुलकित होना अर्थात बहुत अधिक प्रसन्न होना या खुश होना। इसका वाक्य है कई वर्षों के बाद प्रिय मित्र को देखकर मेरा रोम रोम पुलकित हो उठा। नंबर सिक्स, धन्य होना अर्थात जीवन सफल होना। इसका वाक्य है आप जैसे संत पुरुष के दर्शन करके हम धन्य हो गए। नंबर सेवन, आखिरी घड़ियों का इंतजार करना। इसका अर्थ होता है मौत की राह देखना। वाक्य है वह खूंखार डाकू अब अपनी आखिरी घड़ियों का इंतजार कर रहा था। नंबर एट, हृदय को पढ़ लेना। इसका मतलब होता है दिल की बात जान लेना। वाक्य है बेटे के चेहरे को देखकर माँ ने उसके हृदय को पढ़ लिया। नंबर नाइन, आशा के बीज बोना। इसका अर्थ होता है सुंदर भविष्य की कल्पना करना। वाक्य है मेडिकल कॉलेज में प्रवेश पाकर बेटे ने पिता के हृदय में आशा के बीज बो दिए हैं। नंबर टेन, कान लगाना अर्थात ध्यान से सुनना। वाक्य है धीरे से बोलो, बाहर शायद कोई कान लगाकर बैठा हो। नंबर इलेवन, धूल में मिलना अर्थात नष्ट हो जाना। इसका वाक्य है दंगों के कारण लोगों की बहुत सी संपत्ति धूल में मिल गई। नंबर ट्वेल्व, रेल देना। इसका अर्थ होता है ढकेल देना। वाक्य है जंगली भैंसे ने कई बार शेर को रेल दिया। नंबर थर्टीन, आंखों आंखों में कहना। इसका अर्थ होता है इशारे से कहना या चुपचाप कहना। वाक्य इसका है उसने मेरी ओर देखा और आंखों आंखों में ही बहुत कुछ कह दिया।
नंबर फोर्टीन, गायब हो जाना, अदृश्य हो जाना, अर्थात दिखाई न देना। इसका वाक्य है, देखते ही देखते सिक्का जादूगर के हाथ से गायब हो गया। नंबर फिफ्टीन, नज़र रखना, ध्यान रखना। वाक्य है इसका, जरा इस बच्चे पर नज़र रखो, कहीं यह बाहर न चला जाए। नंबर सिक्सटीन, कोना कोना छानना। इसका अर्थ होता है हर जगह ढूंढना। इसका वाक्य है, मैंने कोना कोना छान मारा पर मेरी खोई हुई घड़ी कहीं न मिली। नंबर सेवनटीन, चेहरा सूख जाना। इसका अर्थ होता है चिंतित होना। वाक्य है, क्या कारण है कि आपका चेहरा सूख गया है। नंबर एटीन, आश्चर्य का ठिकाना न रहना। इसका अर्थ है बहुत आश्चर्य होना। वाक्य है, बंदर को जोड़ और बाद बाकी अर्थात जोड़ और घटाव करते देखकर मेरे आश्चर्य का ठिकाना न रहा। नंबर नाइनटीन, धो, धोखा खाना अर्थात असलियत न समझ पाना। इसका वाक्य है, मित्र को धोती कुर्ते में देखकर मैं धोखा खा गया। नंबर ट्वेंटी, असमंजस में पड़ना अर्थात सोच विचार में पड़ना। वाक्य इसका है, राजू असमंजस में पड़ गया कि वह मित्र का इंतजार करे या लौट जाए। नंबर ट्वेंटी वन, भौचक्का रह जाना, स्तब्ध रह जाना। वाक्य है इसका, एक पुलिस इंस्पेक्टर को घर आया देखकर पिताजी भौचक्के रह गए। नंबर ट्वेंटी टू, मुंह खुला का खुला रह जाना अर्थात बहुत आश्चर्य होना। वाक्य है, के लाल के जादू के करतब देखकर शीला का मुख खुला का खुला रह गया। नंबर ट्वेंटी थ्री, नतमस्तक होना अर्थात झुक जाना, प्रणाम करना। वाक्य इसका है, सब स्वामी जी के सामने नतमस्तक हो गए। नंबर ट्वेंटी फोर, खरा सोना बनकर निकलना, परीक्षा में पूर्ण रूप से सफल होना अथवा परख में सच्चा साबित होना, ये इसका अर्थ है। इसका वाक्य है, ईश्वर की दया से प्रत्येक कसौटी में से मैं खरा सोना बनकर निकला हूँ। नंबर ट्वेंटी फाइव, चैन की सांस लेना अर्थात चिंता दूर होना। इसका वाक्य है, जब शेर मुड़कर दूसरी ओर चला गया तब मैंने चैन की सांस ली। ऑल फिफ्थ स्टैंडर्ड स्टूडेंट, मैं आशा करती हूँ कि सबको मेरी बताई हुई बातें समझ में आई होंगी। मुहावरे, vilom sabdh और तीन तीन या चार चार पर्यायवाची शब्दों का आज हमने अध्ययन किया, वो सबने अच्छे से सुना होगा और समझने का प्रयास किया होगा। आपका जिस दिन ये वीडियो आएगा उसके नेक्स्ट डे आपको ये पीडीएफ अपनी नोटबुक में कंप्लीट करना है और उसे पूरी तरह से समझने का प्रयास करना है और अच्छे से उसका अभ्यास करना है। Thank you all my lovely students, thank you, thank you very much.